हेलो दोस्तों, आज मैं भेड़ें और भेड़िए कहानी के बारे में बताने जा रही हूँ। भेड़े और भेड़िए कहानी के लेखक हरिशंकर परसाई हैं। एक बार वन के जीवों ने वन में भी प्रजातंत्र की स्थापना का निर्णय लिया। उनका यह मानना था कि अब उनमें भी सभ्यता का विकास हो चुका है, अतः उन्हें भी एक बेहतर शासन प्रणाली अपनानी चाहिए। वन में इस परिवर्तन से सभी वन्य जीवों में हर्ष और उल्लास भर गया। सबसे अधिक उत्साहित भेड़ें थी, जो कि स्वभाव में विनम्र और दयालु प्रकृति की थी। उनमें एक उम्मीद दिखाई दी कि जिस प्रतिनिधि का वे चुनाव करती है, उनसे ऐसे कानून लागू करवाई जाए जो हिंसक पशुओं को हिंसा करने से रोकेगा, ताकि सभी सुखपूर्वक रह सकेंगे। चूँकि भेड़िए मांसाहारी थे तो वे हिंसा के बिना मांस का भक्षण नहीं कर सकते थे। इस तरह से तो उनका जीवन खतरे में पड़ जाएगा। भेड़ियों पर तो चिंता का पहाड़ टूट पड़ा। भेड़ियों पर आंकड़ों के अनुसार भेड़ों की संख्या अधिक थी, इसलिए भेड़ों के द्वारा बनाया गया कानून सहजता से लागू हो गया। वे हिंसा के खिलाफ कानून बनवाकर किसी भी जानवर का शिकार पर पाबंदी लगवा देगी और इस तरह से भेड़िया समाज को मांस खाने को नहीं प्राप्त होगा। उन्हें भी भेड़ों की तरह घास खाकर जीवन यापन करना पड़ेगा। परंतु वन में चापलूस खोर जैसे जानवर सियार भी रहते थे। वे भेड़ियों पर निर्भर थे। सियार हमेशा भेड़ियों के आगे पीछे लगे रहते और भेड़ियों की जय जयकार करते। एक बूढ़ा सियार काफी बुद्धिमान था। उसने भेड़ियों की चिंता का कारण जानते हुए भी अनजान बनते हुए उदासी का कारण पूछा। भेड़ियों ने अपनी व्यथा कह सुनाई। चापलूस और चालाक सियार ने निराश भेड़ियों से वादा किया कि वो ऐसा रास्ता खोजेगा जिससे भेड़िया समाज सुरक्षित रहेगा। अगले दिन सियार तीन रंगों को सियार लेकर आया, हरा, पीला और नीला। वो इनके माध्यम से चुनाव प्रचार करना चाहता था। जब सियार ने अपना ये विचार भेड़ियों को बताया तो उनको ये तरकीब कुछ समझ में नहीं आई। उन्होंने सोचा, रंगा सियार पहले से बदनाम है, उनकी ये बात कोई नहीं मानेगा। बूढ़े सियार का मानना था कि बाहरी रूप रंग बदल कर आदमी कुछ और दिखाई देने लगता है। अतः भेड़ियों का चुनाव प्रचार प्रसार बड़ी तेजी से आरंभ हो गया। भेड़ियों के माथे पर तिलक लगाकर गले में कंठी पहनाई गई। उन्हें पूरी तरह से साधु के रूप में परिवर्तित कर दिया गया। भेड़ों को ये मालूम नहीं था कि आज सभा में उन्हें कौन संबोधित करने वाला है। जैसे ही भेड़िए ने प्रवेश किया, भेड़ों में भगदड़ मच गई। वे सहम गई। चतुर सियार ने स्थिति भांप कर कहा कि भेड़िया राजा अब हिंसक नहीं है, हिंसा त्याग कर पूरी तरह से अहिंसक और दयालु बन चुके हैं। भेड़िए दिन रात भजन कीर्तन करते हैं। उन्हें निरीह भेड़ों से बड़ा ही लगाव हो गया। उनके ऊपर होने वाली हिंसा के स्मरण करते ही इनकी आंखों में अश्रुधारा बहने लगती है। वे अपना पूरा जीवन इस प्रायश्चित में बिताना चाहते हैं। तीनों सियारों को देवताओं का दूत बताया। पीले सियार को विचारक, कवि और लेखक बताया। नीले को स्वर्ग का पत्रकार बताया तथा हरे को धर्मगुरु। तीनों सियारों ने अपनी अपनी शैली में भेड़िए के लिए कुछ न कुछ कहा। कवि सियार ने अपने गीत के द्वारा स्वर्ग में परमात्मा को तथा धरती पर भेड़िए को सर्वशक्तिमान बताया, अर्थात भेड़िया शक्तिशाली भगवान के समान है। धर्मगुरु हरे सियार ने बताया कि भेड़िया दानी और परोपकारी है।
इस तरह से भेड़ों पर चुनाव के प्रचार प्रसार का काफ़ी व्यापक प्रभाव पड़ा और परिणाम स्वरूप भेड़िया चुनाव जीत गया। सत्ता में आते ही Bheriyon ने यह कानून बनाया कि नाश्ते में एक भेड़ का मुलायम बच्चा, दोपहर में पूरी भेड़ तथा रात के खाने में आधी भेड़ दी जाए। कहानी का उद्देश्य प्रस्तुत व्यंग द्वारा लेखक ने यह बताने का प्रयास किया है कि राजनेता विश्वास के योग्य नहीं होते हैं, ये अवसरवादी होते हैं, विविध भेष बदल कर जनता के साथ छल करते हैं। सत्ता में आने के बाद अप्रत्यक्ष रूप से जनता का शोषण किया जाता है। बुद्धिजीवी वर्ग जैसे पत्रकार, धर्मगुरु तथा नैतिक मूल्यों का हनन करते हैं। ये अपनी प्रतिभा का गलत इस्तेमाल करते हैं और अल्पसंख्यकों को बहुमत सिद्ध करने के लिए अपनी बुद्धि का प्रयोग करते हैं। इस तरह वे अपना स्वार्थ सिद्ध करते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके लाइक और शेयर करिएगा।